आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फोटो मॉर्फो जेनेसिस से रिलेटेड पहले फोटो रिसप्टर के बारे में जो की है फाइटो क्रोम ओके यह टॉपिक आपको आपके स्लीबस में दाइसरी फोटो बायॉलजी नाम से मिल जाएगा तो कोई बच्चे जो हैं परेशान ना हो कि यह तो पढ़ाया ही नहीं ठीक है सेंसरी फोटो बायॉलजी का मतलब होता है प्लांट का कुछ ऐसा सिस्टम जो की लाइट को सेंस करना जानता हो और जब हम सेंसरी फोटो बायॉलजी के बारे में बात करते हैं तो मेंली हम फोटो receptors को deal कर रहे होते हैं तो आज का जो हमारा पहला photoreceptor है that is a phytochrome so let's begin देखते हैं कि इसकी कहानी कैसे कैसे चलती है ठीक है तो सबसे पहले शुरू करते हैं छोटी सी बात से कि suppose कीजिए कि this is a plant ठीक है अब इस plant को grow करना है तो very obvious इस plant को इसे क्या चाहिए इसे चाहिए light ठीक है sunlight से sunlight sunlight से जो light आती है that is वो बहुत से lights का composition होती है तो light चाहिए अब प्लांट अलग वलग टाइप के lights को receive करता है जैसे को गया red light हो गया, blue light हो गया तो इन सारे light को receive करने के लिए कोई तो receptor चाहिए होगा मैं कोई न कोई receiver चाहिए होगा right तो plant actual में light को या sunlight को deduct इसलिए कर पाते हैं क्योंकि उनके पास photo receptors होते हैं अब यह जो photo receptors हैं यह vary हो सकते हैं ठीक है अगर हम photo receptor के बारे में बात करते हैं तो यह vary कर सकते हैं कैसे कैसे vary कर सकते हैं depending कि कौन से type का light यह absorb करते हैं जिसे कि for example एक photo receptor जो की red oblique far red light को receive कर सकता है उसको हम क्या कहें कि आप सब को नाम पता है previous class में ही मैं deal कर चुकी हैं इसको हम कहते हैं that is your phytochrome ठीक है phytochrome is a major type of a photo receptor जो की red and far red light को ही receive करता है next type आता है that is the blue light ठीक है blue light blue light को receive करने वाले बहुत से receptors है कुछ का नाम major 2 का मैं नाम यह आपर बता देरी हूँ although और भी बहुत सारे हैं जिसे की हो गया cryptochrome ठीक है cryptochrome is a blue light photo receptor इसके अलावा हो गया that is your phototropin phototropin is again a blue light photo receptor इसके अलावा भी एक photo receptor होता है जिसे हम बोलते है Z-loop family या Z-loop receptor Z-loop receptors भी blue light photo receptors ही होते हैं लेकिन उनको majority ढंक से इसलिए study किया जाता है क्योंकि वो organism में psychadian rhythm को control करते है what is the meaning of psychadian rhythm that is the biological clock को control करना ठीक है तो photoreceptor इतने टाइप के हो सकते हैं यानि plant में इतने टाइप की light को absorb किया जाता है plant के थूँ और receive करने के लिए इन सारे photoreceptors का यूज किया जाता है आज का हमारा जो topic होगा वो होगा phytochrome आने वाले वीडियो में cryptochrome अगर हम बात करते हैं मानलीजे इस plant ने light receive किया और light receive करने के बात यह अपना growth शो कर रहा है तो light पे depend होके यह जो अपना growth शो कर रहा है that is what call the photomorphogenesis photo means what light morphogenesis means the pattern or the changes right जो changes आते हैं plant में यानि plant में आने वाले कुछ ऐसे changes जो की light पे dependent होते हैं तो phytochrome का as well as cryptochrome का एक बहुत ही major role होता है photomorphogenesis करवाने में इसे ही हम बोलते हैं photomorphogenesis photomorphogenesis चीक है अब photomorphogenesis की जब हम बात करते हैं तो दो यहाँ पे tom आते हैं आपने जेनरली देखा होगा कि ऐसे plants जिसको की हम बहुत ही जादा ऐसे condition में ग्रो करें जहां पे उनको light नहीं मिल रही है यानि घर के अंदर ग्रो करके देखिए अकसर वो plant जो है बाहर के plant से काफी ज़दा different होगे तो इनही के differences के बारे में आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं जैसे के for example ऐसा plant जिसको की light properly नहीं मिला है और वो एक dark condition या light insufficient condition में ग्रो होता है उसको हम कहते हैं that is scotomorphogenesis यानि changes थो आए है उस plant में लेकिन light की presence में नहीं आए है या enough light की presence में नहीं आए है ऐसे growth को हम बोलते है scotomorphogenesis औबलिक इसी को हम बोलते हैं itiolated growth दूसरी तरफ ऐसा plant जो की light में ग्रो हो रहा है light पे depend हो की अपनी body के अंदर changes कर रहा है that is what call the photomorphogenesis इसके अलावा इसको हमें कौन नाम देते हैं that is de-etiolated growth क्योंकि itiolated growth का मतलब हो गया ऐसा plant जो की dark में ग्रो कर रहा है और d word लगा देंगे मतलब जो की light में ग्रो कर रहा है जैसे activated, deactivated word हम इसकरते हैं बिल्कुल वैसा ही तो ऐसे plants की कुछ खासियत होती है जैसे की for example ऐसे seedlings जो की dark में ग्रो करी है या light की absence में ग्रो करी है उनका cotyledon हमेशा close रहता है इसके अलावा apical hook का formation होता है मतलब plants को अगर आप देखोगे न तो starting में कुछ ऐसा apical portion होता है और वो hook की तरह form होने लगता है specifically तब जब उसे dark condition मिल रहा हो अगर आपने ethylene का triple response CSI net के syllabus में पढ़ा है जिसमें की apical hook का formation होता है यह बिल्कुल वैसा ही apical hook का formation की बात की गई है तो close cotyledon देखने को मिलेगा apical hook का formation short roots हो जाएंगे इसके अलावा stem that is hypokotyle का elongation हो जाएगा बहुत जादा length long हो जाएगे plant की internodes long हो जाएगे as well as chlorosis यानि plant जो है pale yellow color का नजर आएगा सब कुछ जो है आप इस particular plant से माच कर सकते हैं यह एक etiolated plant है मतलब dark में grow हुआ है और जितनी भी बाते मैंने बदाई है सब कुछ बाते यहाँ पे माच हो जाएगे इसका length normal plant के according बहुत जादा long है इसका pale yellow color है greenish color नहीं है apical hook देखिए उपर से जो portion है इस plant को देखिए और इस plant को देखिए उपर के जो portion है थोड़ थोड़ से bend होके रखिए that is what call the apical hook इनके cotyledon close होते हैं जो की mainly that is food को store करते हैं वो cotyledons close रहते हैं इसके अलावा जो है that is इनके internautes long देखे जाते हैं तो ऐसे seedling को हम बोलते हैं dark grown seedling और इसको हम कहते है scotomorphogenesis ठीक है यानि dark induced growth is known as a scotomorphogenesis oblique etiolated growth second यह term आता है photomorphogenesis का photomorphogenesis का meaning मैंने अभी आपको बताया कि light में होने वाले growth oblique plant में changes जो है that is वो कहलाते है photomorphogenesis इसी को हम कहते हैं de-etiolated growth अब इस टाइम पे कौन-कौन से symptoms देखने को मिलेंगे बिल्कुल इसका उल्टा जैसे कि हाइपो कोटायल की lengthening inhibit हो जाएगी यानि जरूरत से जादा plant long नहीं होगा यह जो इतना length लिया है न यह unwanted length है एक plant को यहाँ से एक पहला concept आपके जो है कि actual में photomorphogenesis में plant को एक accurate length देने के लिए उसका excess growth को भी रोका जाता है तब ही एक plant बिल्कुल इसा ही हाइट ले पाता है जितने की उसको जरूरत है तो यहाँ पे हाइपो कोटायल की unwanted जो lengthening थी उसको inhibit किया जाता है ताकि वो appropriate height ले इसके अलावा cotyledon open हो जाते है जिसे हम बोलते है cotyledon expansion जिसे यहाँ close थे यह हो जाते है open next epical hook यहाँ पे open हो जाता है इसके अलावा anthocyanin का production देखा जाता है chloroplast का development देखा जाता है and pigmentation भी देखा जाता है that is plant and root में तो यह सारे features किसके होगा यह सारे features ऐसे plants के हो गया जो की light में grow करेगा light grown जिसे हम बोलते है ऐसा plant जो की photomorphogenesis शो करेगा और यह एक ऐसा plant हो गया जो की dark में grow करेगा dark growth ठीक है तो इस डंक से हमने main main portion देखा कि यह actual में काम कैसे कर रहे है और आपको यही सारी बाते जो है light grown and dark grown के तो आप gate से ऐसा expectation करी सकते है क्योंकि वो छोटे-छोटे से question मनाता है और यहां से बहुत सारे question मन जाते है ओके next अब हम बात करते हैं phytochrome के बार में तो अभी जो हमने photomorphogenesis देखा अक्च्वल में phytochrome का one of the most important function होता है that is photomorphogenesis क्योंकि आप खुद सोचिए photomorphogenesis light के presence में होती है light यानी photoreceptor वहां पे काम करेगा ही and then वो plant में ग्रोथ करवाता है that is why phytochrome का बहुत important role होता है that is photomorphogenesis अब phytochrome के बार में हमने पहले भी बात किया था अगर आपको याद हो तो that is in our previous class जिसमें photomorphogenesis पढ़ रहे थे ठीक है? sorry, that is your photoperiodism पढ़ रहे थे तो photoperiodism में हमने phytochrome के बार में पढ़ा था बिल्कुल वही कहानी यहां पे भी है लेकिन आज हम इसके थोड़ा detail basis पर focus करेंगे, सिर्फ इसी के structure पर focus करेंगे, तो सबसे पहले बात करों तो phytochrome एक blue-green pigment protein होता है यानि यह खुदी एक ऐसा protein है जिसका color blue-green color का आपको देखने को मिल सकता है, यह एक photoreceptor जो की red and far red light को receive करता है, इसके अलावा इसका synthesis mainly dark condition में होता है, mainly in the cytoplasm synthesizing form होता है PR form और अभी तो आपको अच्छे से पता हों चाहिए कि phytochrome के कितने form होते है phytochrome के दो form होते है previous class में ही मैंने बताया था phytochrome red and phytochrome far red जिस form में phytochrome का synthesis होता है वो होता है PR form cytoplasm में इसका synthesis होता है and इसके occurrence की बात करें तो यह bacteria, plants, algae and fungi इन सब में पाया जा सकता है इसके दो photo reversible form होते है that is PR form and PFR form आपको पता है यह reverse कैसे होते है that is PR को अगर red light मिलता है तो यह PFR में बदलता है और PFR को अगर far red light मिलता है तो यह PR में बदलता है this is what call the photo reversible यानि एक दूसरे में change होना मतलब कि बहुत जादा आसान होता है इनके लिए अगर desirable amount of light or desirable wavelength of light अगर present होती है तो अगर हम इसके structure के बारे बात करें तो यह एक ऐसा photo receptor है जो की dimer form में होता है और इसे हम chromo protein भी कहते है because इनके पास chromo 4 होता है chromo 4 mainly क्या कर सकता है that is light को receive कर सकता है तो chromo 4 होने के कारण हम इसको chromo protein भी कहते हैं इतना ही नहीं फाइटो क्रोम जो है red and far red light को तो receive भी करता है लेकिन साथ साथ में यह blue light and UVA radiation इनको भी absorb कर सकता है लेकिन blue light को जो absorb करने की इसकी जो quantity हो बहुत ही कम रहती है as compared to the red and far red phytochromic soluble protein है dimer form में पाया जाता है और it is made up of a two equivalent subunit ठीक है दो subunit होगे that means what it is a dimer each subunit, एक subunit के पास क्या-क्या होता है एक subunit के पास light absorbing pigment होता है जिसे हम बोलते हैं chromo 4 और उसके अलावा एक polypeptide chain होता है जिसे हम कहते हैं apoprotein तो यह रहा that is यह एक monomer है यह oblique 1 subunit आप कह सकते हो इसके पास देख सकते हैं आप यह sensor protein है मतलब भी इसके पास chromo 4 होगा इस एरिया में और यह रहा polypeptide वाला area जिसे आप apoprotein कह सकते हैं तो apoprotein और chromo 4 यह दोनों मिलकर holo protein बनते हैं और हमेशा complete protein ही functional protein बना जाता है अगर आप apoprotein को अलग कर दो और chromo 4 को अलग कर दो तो आप सोचो कि अकेला अपoprotein अगर काम कर ले तो ऐसा नहीं होगा क्रोमो 4 is a light absorbing molecule light को अब्सॉर्व करने का काम अगर आप इसको रिमूव कर दे तो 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 वेरी ओविस इत विल नॉट गूइंग तो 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 हायर प्लांट में देखा गया है कि क्रोमो 4 फाइटो क्रोम का में पाया जाता है यह पाया जाने वाला फाइटो क्रोमो बिलीन के नाम से जाते हैं तो यह कुछ structure आप देख सकते हैं this is the end terminal of phytochrome this is a C terminal दोनों जो है that is sensory protein as well as C terminal area hinge region से join होके रखा है और साथ साथ में यहां पे आप देख सकते है that is chromophore protein जो है यह थायो ether bond से जो की equivalent bond होता है उससे join होके रखा है ठीक है अब बात करते हैं कि जो photo reversible form है यह काम कैसे करता है although previous video में मैं आपको already समझा चुकी हूँ कि यह काम कैसे करता है फटा फट से deal कर लेते हैं जो synthesizing form होता है PR form होता है PR को जब red light मिलती है ठीक है PR को जब red light मिलती है तो यह क्या करता है फट को change करता है PFR में और पी एफ और को जो far red light मिलेगी तो यह खुद को किसमें change करेगा that is PR में फार एट मिलेगी तो खुदको change करेगा पी एफ र में अब देखने वाली बात है कि यह कैसे कैसे होता है आपको पता है कि ये वाला process बहुत ज़्यादा fast होता है और ये वाला process बहुत ज़्यादा slow होता है ये form active माना जाता है और इसी form की वज़े से plant के अंदर response देखने को मिलता है कौन सा response जिसे हम कहा रहे हैं photomorphogenesis तो अगर हम ये कहते हैं कि एक light grown seedling है तो उसमें concentration किसका high पाया जाएगा very obvious light grown seedling में that is PFR का concentration high रहेगा light grown plant में क्या रहेगा light grown में present रहेगा PFR in very high amount और अगर PR की बात करते हैं तो PR का amount कौन से plant में ज़दा रहेगा dark grown में ऐसे plant जिसको की dark में grow किया गया उसमें PR का concentration बहुत ज़दा present रहेगा ठीक है इस ढंक से हमने देख लिया कि एक काम कैसे करता है एक मिन्ट में इसको थुरा सा erase करके proper लिए यहां पर लिख देती हूँ this will be fast okay fast conversion तो हमने यही कहा है यह जितनी भी बाते यहां लेकि गई हैं बिल्कुल यही बाते लेकि गई हैं क्यूंकि यह जो form होता है यह कौन सा form है यह form है synthesizing form अब यह आपको पढ़ाया था कि synthesize जो होता है PR form में ही होता है और conversion इसका red light के presence में और far red light के presence में होता है बिल्कुल इस तरीके से यह हमने देख ली photo reversibility phytochrome की अब आते हैं type of phytochrome के बार में total 5 type के phytochrome पाये जाते हैं और phytochrome को code करने वाले gene को हम कहते हैं phy gene और यह phytochrome कौन कौन से हैं that is phytochrome A, B, C, D and E यह 5 type के phytochrome पाये जाते हैं सबसे पहले type के phytochrome को हम बोलते हैं that is type 1 and second को हम बोलते हैं type 2 type 1 में predominantly पाया जाने वाला phytochrome A होता है and type B में जो है that is phytochrome B, C, D, E पाए जाते हैं यानि A जो है अकेला type A में पाए जाता है बाकी B से लेकर E तक सारे type 2 में पाए जाते हैं तो जरा सा देख लेते हैं कि इनका function क्या होता है सबसे पहले अगर हम बात करें तो phytochrome A dark में function करता है ठीक है यानि हम कह सकते हैं dark grown seedling जिसे हमने etiolated कहा था उसमें phytochrome A का amount काफी high पाया जाएगा और as because ये dark grown में पाया जाता है that means ये किसके थूँ अक्टिवेट हो सकता है ये मेली far red light की थूँ अक्टिवेट हो सकता है यानि phytochrome A is a type of a receptor जो कि that is far red light को receive कर सकता है ठीक है and phytochrome A क्या कर सकता है लगाता response far red light को that is receive करने के बाद दे सकता है and next thing is that कि phytochrome A को हम light sensitive मानते है इसलिए दिन के time में यानि light के presence में अगर हम red light की presence की बात करें तो उस time ये बहुत unstable होता है इसलिए हमने काए कि it is a light sensitive red light की presence में इसका degradation हो सकता है और ये normally काम नहीं करेगा तो type A या type 1 का जो phytochrome है या phytochrome type 1 जो है उसका एक example बनता है that is phytochrome A next अगर हम बात करते हैं phytochrome के बारे में that is type 2 phytochrome तो ये सारे के सारे phytochrome mainly sorry it should be red red light की presence में activate होते है और ये light grown seedling में सबसे ज़्यादा पाये जाते है यानि light grown seedling को हम क्या कहते है de-etheolated plant तो ये de-etheolated plant में सबसे ज़्यादा high पाये जाएंगे इसके अलावा ये red light की presence में activate होते है that means what they are red light photoreceptors इन सभी phytochrome में से जो phytochrome B होता है में सबसे ज़्यादा अबंडेन बेसिस पर पाया जाता है that is light grown seedling एक्जाम्पल के लिए होगया phytochrome B, C, D and E ये सारे के सारे phytochrome ताइप 2 phytochrome के पाइटे है तो तो टोटल आविडोपसस में अगर हम कहें तो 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 टोटल 5 phygin पाया जाता है, rice में only three राइब है ou popular में only two राइब है यहां ऑल रिखे छोटे मोटे कोशन बन सकते हैं इस रंक सेben से मैं रदेख लिख है कि फाइटोखने टाइब होते हैं दू टाइप होते हैं बाकी 2 है कि 2 विए BCDE या टाइप 2 जो होते हैं यह light stable होते हैं याद रखेगा these are the light stable phytochrome जबकि phytochrome में light sensitive था ठीक है okay last चला आता है that is the function इसके बाद mode of action देखेंगे phytochrome का मेली function क्या होता है photomorphogenesis करवाना negative nasty movement करवाना leaf का that means वो leaf जो कि दिन के time में open रहती है और रात के time में close जाती है seed का germination करवाना and then flowering करवाना तो यह कुछ छोटे मुड़े से function थे regarding the phytochrome अब हम बात करते है mode of action के बारे में यानि काम कैसे करता है अब जब भी कोई चीज काम करती है तो उस particular pathway के positive regulator होते हैं and negative regulators भी होते हैं ठीक है तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि इस particular phytochrome के mode of action के लिए negative regulators कौन से होते हैं तो पहले का नाम है PIF PIF क्या होता है phytochrome interacting factors यह phytochrome interacting factors they are mainly famous for the etiolated growth मतलब यह dark में growth करवाने के लिए famous हैं यह mainly dark में induced होने वाले gene को activate करते हैं और plant में etiolation करवाते हैं तो यानि यह कैसे हो गया phytochrome and scotomorphogenesis तो पूरा उल्टा चलता है ना यह phytochrome present है मतलब कि photomorphogenesis होना चाहिए लेकिन PIF is famous for the scotomorphogenesis तो यह पूरा उल्टा होया so that is why we are saying कि PIF जो है negative regulator होता है phytochrome के action का फिर आता है COP1 COP1 is a constitutive photomorphogenic one यह एक ether ubiquitin ligase है यह particular that is COP1 का का काम होता है कि अपने target protein पे छोटे-छोटे से ubiquitin proteins को आड करना और उसका degradation करवा देना ठीके COP1 का एक और friend होता है SPA1 SPA1 protein के साथ जब COP1 bind करता है तो stable हो जाता है और उस particular stability के कारण वो अपना function जो है बहुत अच्छे से perform कर पाता है तो that is PIF COP1 SPA1 यह तीनो जो है negative regulator माने जाते हैं phytochrome के action के अब अगर positive regulator की बात करें तो phytochrome खुद एक positive regulator होता है अगर वो light stable form में present है तो as well as जो HY5 जो की एक transcription factor है यह भी क्या होता है this is also acting as a positive regulator क्योंकि अगर इसका transcription होता है तो very obvious plant में photomorphogenesis देखने को मिलेगा तो सिफ अकेला HY5 ही transcription factor नहीं है और भी transcription factor है जैसे कि हो गया HY5 खुद LAF1 and HFR1 यह सब के सब क्या होगे transcription factor होगे HY5 का mainly जो structure है इसको हम basic leucine zipper type मानते हैं Bzip type transcription factor मानते हैं तो यह सभी के सभी एक type के transcription factor होगे जो की यहाँ पे काम करते हैं अब जरा सा हम इसके mode of action को study करते हैं कि क्या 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 काम कर रहे हैं तो देखिए ओके आपको ध्यान से यहाँ पर देखना है mode of action कैसे चल रहा है mode of action यहाँ पर दो टाइप से होता है ठीक है पहले हम बात करते हैं that is dark condition में क्या होता है जब light present नहीं है तब dark obviously dark रहेगा और उस time पर क्या होता है हम जरा सा यह देख नुकलियस वाला area बना देती है this is a nucleus तो होता क्या है as because रात का टाइम में right रात का टाइम में किसका amount ज्यादा रहेगा निए dark phase है तो किसका amount ज्यादा रहेगा PR ज्यादा रहेगा ठीक है PR ज्यादा है लेकिन आपको पता है phytochrome far red and phytochrome red में से PFR is a active form तो dark phase में क्या होता है dark phase में PR होता है जो की in active है ठीक है in active form आना जाता है तो यह as it is यहीं रहता है nucleus में साथ-साथ में क्या होता है nucleus में जो COP1 है ठीक है COP1 यह COP1 क्या करता है SPA1 के साथ मिलकर यह दोनों जो है क्या करते है transcription factor जो यहां present है जैसे कि हो गया HY5 HFR1 and next that is your LFA1 if I'm not wrong LAF1 मैंने गलत लिख दिया यहां पर LAF1 ठीक है यह तीनों transcription factors पर या करते है as because they are ubiquitin that is E3 ubiquitin ligase यह सारे क्या करते हैं इन सारे transcription factors पर छोटे-छोटे से proteins को add कर देते हैं यह proteins इनके उपर tag की तरह काम करते हैं और इनका क्या हो जाता है degradation हो जाता है degradation कौन सी mechanism से 26S proteosomal degradation हो जाता है ठीक है 26S proteosomal degradation हो जाता है apart from this और क्या होता है as because SP1 और COP1 ने तो that is इनका degradation करो जाता अब तो transcription factor present नहीं है transcription factor present नहीं है तो क्या यह photomorphogenesis करवाएगा answer is no photomorphogenesis right कोई photomorphogenesis नहीं होगा लेकिन साथ-साथ में यहां पर PIF active रहता है यह PIF active रहता है यह PIF क्या करता है यह PIF that is dark induced gene को activate करता है dark induced gene यह dark induced gene क्या करता है यह dark induced gene scotomorphogenesis करवाता है scotomorphogenesis यानि जिसे हम बहुते है dark grown dark grown feature या फिर dark में grow होने वाले plant की features इसके अलावा PIF क्या करता है एक और चीज को यहां पर inhibit कर रहा होता है किसको light induced gene को क्योंकि very obvious that is ऐसे चीजों का यह activation करवाएगा जिसका that is mainly लेना देना जो है में लिए dark grown से होगा light grown वाली सारी की सारी चीजों को यह inhibit करगा इसलिए no photo no photomorphogenesis अब यहां पर photomorphogenesis तो होगा नहीं सारे transcription factor degrade हो चुके हैं कैसे degrade हुए है 26s photozomal pathway से हुए है light phase में क्या देखा जाता है तो light phase में देखने के लिए हम अगेन यहां पे एक nucleus को draw कर देते हैं suppose कीजिए यह nucleus और यह obviously यह पुरा slide जो है that is cytosol है तो अब देखने क्या मिलता है that is light की presence में क्या होगा PR है right PR को red light मिलेगी red light की presence में क्या होगा यह PFR में change हो जाएगा PFR में change होने के बात क्या करेगा यह लेगा अंदर entry ठीक है यह आ गया PFR PFR के अंदर entry लेते ही क्या करेगा यह सबसे पहले क्या करेगा सबसे पहले यह बाहर भेज देगा किसको COP1 को COP1 आ गया Cytosol के अंदर nucleus से निकल कर और SPA1 अकेला यहां पे free हो गया लेकिन SPA1 अकेला तो कुछ काम कर नहीं सकता है तो COP1 बाहर चला गया SPA1 यहां पे आ गया इसके इलावा यह PFR क्या करता है फटाफट से PIF को inhibit करता है और PIF का यहां पे degradation करवा देता है 26S machinery के थुई degradation करवा देता है यहां पे क्यानि PIF भी खतम क्यूंकि light का presence है यहां पे यहां पे photomorphogenesis होना चाहिए scotomorphogenesis वारी सारी चीज़ों को यहां पे रोक देना है अब as a result of that क्या होगा as a result of that यह जो हमारे पास transcription factor थे जैसकी हो गया HY5 ठीक है इसके अलावा हो गया that is your LAF1 ठीक है इसके अलावा that is your HFR1 यह सारे transcription factor क्या हो जाएंगे free हो जाएंगे they are free free होंगे तो क्या करेंगे very obvious free होंगे तो यह क्या करेंगे that is transcription करेंगे transcription करेंगे तो क्या होगा ऐसे gene का transcription करेंगे जो की photomorphogenesis करवाएगा photomorphogenesis तो ये थी पूरी कहानी that is for your phytochrome कि इसका mode of action कैसे काम करता है जो याद रखने वाली बात ये है कि हच वाई फाई का degradation कब होता है night time में होता है या light में या day में light को हम day condition भी कह सकते है और यहाँ पे हम dark को night condition भी कह सकते है fine तो इस डंक से हमने देख लिया कि light के presence में क्या होता है and dark के presence में क्या होता है मैं इसको थोड़ा सा highlight कर देती हूँ ताकि आप लोग को जो है समझने में आसानी हो ठीक है ये रहा light condition ये रहा dark condition अब इसी को मैंने यहाँ पे summarize कर दिया है कि dark में क्या होगा COP1 nucleus के अंदर ही रहेगा COP1 जो है nucleus के अंदर ही रहेगा COP1 function करेगा E3 ubiquity ligase जैसा और HY5 का degradation बार-बार करवाता रहेगा जिसकी वज़े से dark condition में कोई भी photomorphogenesis देखने को नहीं मिलेगा जबकि light condition की बात करते हैं तो COP1 का export cytoplasm में हो जाएगा nucleus में वो नहीं रहेगा HY5 free हो जाएगा जिसकी वज़े से क्या होगा HY5 का accumulation बहुत ज़ादा होगा क्योंकि COP1 बहार चला गया तो अब इसको degrade करने वाला कोई नहीं है HY5 का यहां पे accumulation बहुत ज़ादा हो जाएगा HY5 फिर successfully transcription करेगा ऐसे gene का transcription करेगा जो कि photomorphogenesis में help करेंगे तो यह सारी की सारी बात हैं हो गई तो यह I think I am expecting कि यह portion जो है आपने proper तरीके से समझ लिया होगा यह काम कैसे करते हैं second आती है चीज की shade avoidance shade avoidance यानि ऐसे पौधे जो की दूसरे प्लांट की shade में ग्रो होते हैं जैसे canopy area होता है अगर आपने देखा हो माल लीजे यह plant है ठीक है ऐसे बहुत से यहां पे प्लांट है जिसे हम बोलते हैं में बहुत जादा घना जो एरिया रहता है बहुत जादा जो एरिया रहता है बहुत जादा डेंस फॉरेस्ट यह रहता है तो वहां पे छूटी छूटी से plants भी like produce होते हैं लेकिन इन plants को कभी भी उतनी sunlight नहीं मिल पाती है तो यह जो plant है जो की सफर होते हैं क्योंकि उनको sunlight नहीं मिल पाती है इसे ही हम बोलते हैं क्या that is shade avoidance syndrome जिसकी वज़े से क्या करते हैं जिसकी वज़े से as because इनको वैसा ही condition मिल रहा है जैसे मानलो कि dark condition हो और आपको पता है dark condition होगा तो कौन से ज़दा होगा light के मामले में पी-एफ-आर का amount ज़दा होगा क्योंकि डार्क-फेज में पी-एफ-आर जदा पाय जाता है और डार्क-फेज में पी-आर भी सिंतेसाइस होता है और यह plant क्या करेगा यह plant बिल्कुल ऐसा ही growth जैसा growth मेली आपको देखने को मिलता है इटियो लेटिड प्लांट में रिजेंबल करेगा यानि कहने का मतलब हो गया that is your long हाइपो कोटाइल यानि उसका length बहुत जादा होगा क्योंकि वो चाहता है कि उसको भी sunlight मिले जिसकी वैसे उसका length बहुत जादा होगा क्योंकि इसको ना चाहके भी ऐसा condition मिल रहा है जैसे मानलो की इसको किसी dark condition में रखा गया क्योंकि इतने जादा जब dense forest होते हैं तो light जो है पूरा अंदर तक penetrate नहीं कर पाती है तो canopy plants में कौन से phytochrome का amount जादा होगा इस type से करके आप से पूर सकता है question ठीक है या फिर पूर सकता है कि कौन से that is कौन सा light का amount जाता होगा या कौन से phytochrome का amount जाता होगा या फिर वहां के plant किस type का growth आपको show like किस type का growth show करते हैं तो इस तरीके से अलग type question आ सकते है next आता है that is mutation condition mutation condition में क्या देखने को मिलता है normal basis पे कहा जाए तो PFR का में काम क्या होता है PFR का में काम होता है that is photomorphogenesis करवाना PFR का एक और काम होता है जिसे हम बोलते है that is your length को plant के length को inhibit करना that is hypokotyle के elongation को inhibit करना तो क्या यह inhibition plant को छोटा कर देता है answer is no यह plant को accurate growth प्रोवाइड करता है ठीक है प्लांट को अगर accurate growth प्रोवाइड करना है तो very obvious उनके growth को limited करना पड़ेगा अगर उनको limit में ना किया तो वह automatically क्या होगा बहुत ज्यादा length लेते जाएंगे तो limited growth को करवाने के लिए हम कहते हैं कि फाइटो क्रोम जो होता है that is mainly PFR form फाइटो क्रोम का वह stem के length को inhibit करता है तभी एक plant normal high tetan कर पाता है ठीक है तो PFR का का काम क्या होता है that is elongation को रोकना elongation को inhibit करना तो यहीं पर एक mutant देखा गया है जिसका नाम है HY5 mutant ठीक है HY5 mutant को देखा गया है कि यह mainly proper धंग से functioning नहीं कर पाता है ठीक है इसका जो chromo 4 है इसका जो chromo 4 है वो defective है जिसकी वज़े से वो light को sense नहीं कर पाता है और chromo 4 defective होने की वज़े से क्या हो गया इसका elongation inhibit नहीं होता है जिसकी वज़े से इसका हाइपो कोटाइल बहुत जादा हाइपो कोटाइल का length बहुत increase हो जाता है length high क्योंकि अगर यह plant यानि HY5 mutant plant अगर normal होता तो इसका phytochrome normally काम करता नॉर्मल ही काम करता तो elongation को रोग कर रखता प्लांट को normal height प्रोइड करता लेकिन आज भी कॉज इसका phytochrome properly काम नहीं कर रहा है क्योंकि तो भी यह ऐसा खुद का growth दिखाएगा जैसे की यह एक etiolated plant हो क्योंकि light का असर इस पे तो तब पढ़ेगा ना जब इसके पास receptor होगा जब इसके पास receiver होगा लेकिन इसका तो chromophore काम ही नहीं कर रहा है की बात करें तो माली जे चार टाइप का pif gene है और चारो का चारो pif gene क्या हो गया mutate हो गया ठीक है mutated pifs तो क्या होगा अब चाहे आप इसको light दीजिए ठीक है या dark दीजिए कोई भी condition दीजिए यह एक ही काम करेंगा that is what photomorphogenesis अब आप तो बोलोगे माम अभी तो आपने बोला था कि pif जो है that is kotomorphogenesis करता है यह photomorphogenesis कैसे कर रहा है क्योंकि यह mutant है mutation की वज़े से यह अपना normal काम नहीं कर पा रहा है अब चाहे आप इसको light दीजिए या फिर डार कंडिशन दीजिए यह photomorphogenesis करवाएगा in fact dark में भी यह plant में ऐसा growth करवाएगा जैसे कि बिलकुल photomorphogenesis में देखा जाता है इसलिए हम कहते हैं कि pif mutant को जिसे मालिए चार टैप का pif gene था चारो म्यूटेट होगे उसको हम बोलते है quadrupole mutant तो उसको आप चाहे light के presence में ग्रो करवाएगे या dark के presence में ग्रो करवाएगे वो हमेशा ही photomorphogenesis शोग करेगा तो एक आपके पास यह रहा mutation condition और एक यह रहा ठीक है okay so with this we are done with phytochrome I am expecting के चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी so till then take care मिलते हैं आपसे next video में bye bye and keep learning कर दो कर दो झाल झाल